Hello friends, आज की सेसर में हम more hardness scale के जितने भी mineral हैं दोस्तों उनका physical and optical property के बारे में जानने की कोसिस करेंगे तो more hardness scale एक क्या है दोस्तों एक arbitrary scale है जिसमें की हम hardness नापने के लिए ये scale को हम use करते हैं दोस्तों more scale में पहले जो mineral है दोस्तों उसको टाल को बोलते हैं टाल के उसके बाद दोस्तों जिसम देन कालसाइट फ्लोराइट आपाटाइट और्थोक्लेज उसके बाद दोस्तों हमारा क्वार्ज ओके देन हमारा टोपाज उसके बाद दोस्तों कोरंडम उसके बाद दोस्तों हमारा डाइमंड तो यह दोस्तों हमारा टाक, जिसम, कलसाइट, फ्लोराइट, अपाटाइट, और्थोक्लेज, गॉज, टोपाज, क्वार्णडम उसके बाद दोस्तों हमारा डाइमंड यह दस मिन्नल को हम ओव हाडनेस केल में यूज करते हैं यह जो सामने में देख रहे हैं दोस्तों यह लोव हाडनेस मिन्नल ह जैसे कि टाल, जिफ्सम, आप देख रहे हैं कालसाइट, 3, फ्लोराइट यह दोस्तों नेल हडनेस है, लेकिन यह दोस्तों बहुत ही हाडनेस है, डाइमंड हो गया, करंडम हो गया, बहुत ही ज्यादा हडनेस उनका है चलिए दोस्तों सुरू करते हैं हम टोपाज से ही टोपाज क्या है दोस्तों एक क्ले मिन्राल है जिसका की आप देख सकते हैं कॉंपोजिशन Mg3, Si4, O10, OH2 है मोनोकिनिक सिस्टम में यह दोस्तों क्रिस्टलाइज गरता है ओल दी टाल्क और ओल दी क्ले मिन्राल ग्रूप और मिन्राल जेनरल क्रिस्टलाइजिन फाइलो सिलिकेट स्ट्रॉक्चर हो यार सिलिकॉन इस्टु ऑक्सिजन रेशियो कितना ह ओके जितने भी टोपवाज मिन्राल होते हैं जो कोई भी मिन्रल क्ले मिन्रल अगर आपको देखने को मिल रहा है और दोस्तों फाइलो सिलिकेट स्ट्रॉक्चर ही दिखाएगा ओके तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं इसका फिजिकल प्रोपोटी के बारा में जानने इकोसिस करते हैं फिजिकल प्रोपोटी आपको दोस्तों कॉलर वाइड मिल जाएगा एमजी का टायन होने के कारण लॉस्टर रेजिनियोस लॉस्टर थोड़ा ग्रेसी टाइप अप लॉस्टर और इसका हाडनेस वान दोस्तों हाडनेस दोस्तों फॉरफेक्ट बासाल क्ल सब्सक्राइब दोस्तों जनरल यहां पर आपको बासाल क्लिवेश देखने को मिलेंगे स्पेसिविक ग्रेविटी टू पॉइंट सब्सक्राइब तो यह यह वह यह बैराइटी इसका मिल जाएगे स्टेट आइट शॉप स्ट्रम इसका ऑप्टिकल प्रोपोटी देख ले पर एमजी 3 एसाइफ और टेन ओएस टू जो कि मॉनोकिलिक सिस्टम फाइलो सिलिकेट स्ट्रोक्चर यहां पर फिजिकल प्रोपोटी वाइड कलर रेजिनियोस लॉस्चर परफेक्ट बासाल 2.7 टू 2.8 दोस्तों इसका फिजिकल प्रोपोटी उसके बाद ऑद ऑप्टिक केक्षिंसों यहां पर आपको सोग करेगा तो यह यह दोस्तों हमारा टाल ग्रूप मिनरल उसके बाद आता है हमारा जिप्सम जो की सेकेंड हार्डेस्ट मिनरल है दोस्तों जिप्सम का कमपोजिशन सी एस ओ फॉर तो एच्टू ओ अन्हाइडरेट के साथ दोस्तों यह आ किना कोफिशन सी लिए बोलते हैं दोस्तों नोट वाण बाद डीरेक्शन में आपको का क्लीवेश देखने को मिलेगा क्ली एक हाडने से हमारा टू तो उसके बाद दोस्तो हमारा कुछ optical property यह biaxial negative है दोस्तो क्योंकि monoclinic system biaxial negative है और इसमे दोस्तो non-pleochory है दोस्तो यह mineral non-pleochory है oblique extension है gypsum generally twinning हो करता है salotel low में gypsum salotel low monoclinic system आपको भी पता है दोस्तो यह हमारा क्या दोस्तो जिपसम उसके बाद हम आगे देखते हैं आगे की जो मिनराल है दोस्तो उसका नाम है कलसाइट कलसाइट दोस्तो आपको पता होगा कलसाइट का कॉमपोजिशन क्या है दोस्तो CACO3 कलसाइट का कॉमपोजिशन क्या है दोस्तो CACO3 तो इहाँ पर दोस्तो क्या है कि आपका जो कलर है वाइट है लस्चर विट्रियस रहोंबोहेडरल फॉर्म क्लीवेज परफेक्ट होता है दोस्तो परफेक्ट थ्री स्टेट क्लीवेज आपको देखने को मिलता है क्लिवेज को क्या बोलते हैं रहोंबोहेडरल क्लिवेज फ्रक्टर कॉनकोइडल है दोस्तों और हाडनेस इसका क्या है हाडनेस है तीन हाडनेस आपको देखने को मिलेगा स्पेसिपिक ग्रावेटी 2.71 तो अप्टिकल प्रोपोटी हम देखते हैं अप्टिकल प्रोपोटी है नोन फ्लियोकोरिक इन नेचर हाई बाइरेफिजेस पॉली सिंथेटिक ट्विनिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों पॉली सिंथेटिक ट्विनिंग और इनी एक्सियाल यह नेगेटिव मिन्डाल है यहाँ पे ट्विंकलिंग इफेक्ट आपको अपजोर देखने को मिल जाएगा दोस्तों तो काल साइट कॉंपोजिशन सी ये सियो त्री कॉलर हुए वाइट ओके लस्चर क्या है दोस्तों हिट्रियस परफेक्ट कार्बोनेट रोग दोस्तों यह क्या है दोस्तों एक कार्बोनेट रोग है उसके बाद आपको जो बहुत ही ज्यादा होता है इसलिए हम ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप पे इस मिन्राल को यूज करते हैं इसका दोस्तों देख सकते हैं आप बहुत कितना है आपको भी देख सकते हैं 2.71 है ट्विंकिलिंग इफ्यक्ट यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा ओके बस अई था दोस्तों इवनी एक्सियल नेगेटिव मिनना लगे यह इनी एक्सियल इवनी एक्सियल नेगेटिव क्योंकि आपको भी पता है जितने भी कालसाइट होते हैं जेनरली हो ट्राइगोनल सिस्टम हेक्सागोनल का ट्राइगोनल सिस्टम में क्रिस्टालाइज करते हैं और दोस्तों यूनी एक्सियल नेगेटिव होते हैं सभी सभी दोस्तों हमारा यूनी एक्सियल नेगेटिव होते हैं मतलों की आपका कल साइट में और जिपस क्या है दोस्तों, CAF2 होगा ओके यह दोस्तों CAF2 composition है क्यूबिक मिन्डाल है दोस्तों कलर क्या है green ऑके आपको फ्लोर सेंस यहां पर देखने को मिलेगा एक important property है फ्लोर सेंस कहाए इन्फोरेंस में दोस्तों दोस्ते चेनज होता है लश्चा साथ ध्रेज दीखेगा स्ट्रेकर दोस्तों वॉइट दिखेगा सांभर तफ़ी ग्रावइटी ध्री-पय्स सप्यूट धियूम्ताइग्श घू ग्य्स क्लिवेज देखने को मिले दोस्तों ओक्ता हैड़ स्बस्तों अभी असे पटेज़ से आप को फोर सेड की मैं से क्लिवेज आपको इहां पर देखने को मिलेंकि फ्लोरत नस यह बहुत प्राइप यह दोस्तों और आपको बाइफिज़ नहीं मिलेगा दोस्तों यह टोटल एक्चेंशन डार्क हो जाएक दोस्तों जब आप क्रोस निकल प्रिजी में आप देखोंगे तो यह क्या हो तो चलिए दोस्तो हम आगे बढ़ते हैं CAP2 है इसका composition उसके बाद हमारा मिंदल जो है दोस्तो अपाटाइड मिंदल है अपाटाइड मिंदल है का composition आप देख सकते हैं CAP5 PO4 3 यह दोस्तो Hydro Oxide मिंदल है OK FOH F O H C L ओके यही है दोस्तों इसका composition CA2 PO4 O H F C L ओके अब ओल दी अपटाइट mineral are crystallizing hexagonal system hexagonal system दोस्तों यहाँ पे silicate mineral नहीं है यह non silicate mineral है इसका physical property आप देख सकते हैं की color है green, strike है white, hardness 5 specific gravity 3.2 cleavage दोस्तों इसका poor ही होता है cleavage दोस्तों थोड़ा poor ही होता है यहाँ पे आपको बहुत ही कम cleavage देखने को मिलेगा ओके तो कभी-कभी cleavage दोस्तों not not one direction में आपको देखने को मिलेगा कभी-कभी not not one direction में मतलब कि दिखने को मिलता है लेकिन थोड़ा पोर देखने को मिलता है ओके तेन उसके बाद दोस्तो ऑप küç के प्रिकल प्रोपर्डि क्या है inchल डिमीक अटेप पस्पेट होता है तोस्तों इस मिन्दल पे फॉस्पेट पीओ फॉर और से फिप फॉर ओफ फॉर ओए है यहां पर फॉस्पेट रीच मिन्डलोगता है ओक कलर ध्रीन यह थोडा इंपोडन्स हम मोई हे यह नोन प्ली-व exempel के हो यह है और थो कलेज्स मिनेरल आपको पबता है के इसका कॉंपोईशन के एक केसी थी oh एयट थे उपकों हड़नेश प्ररोपोटी के बारे मियं हैं पर बताने जाँ तो फिजई कल बोट ट्यक्या है दोस्तों फिजई कल प्रोपोटी हैं पर दोस्तों यह पर वाइड कलर रेखने को मिल जाएंगे कर पर 10 रिच वे डियुक्थ होता है दूसरे होते हैं जैसे Green होता है और यहाँ पर आपको Luster मतलब की Streak White मिल जाएगा Luster Vituyaus Luster मिल जाएगा Hardness 6th से Specific Gravity जो है Specificouth gravity क्या है दोस्तो 2.56 होता है Cleavage Perfect Cleavage Perfect 90 degrees हो है Cleavage यहाँ पर आपको टेक्टो सिलिकेट का मतलब क्या है दोस्तो वान इस्टू टू रेसियो में आपको यहाँ पे सिलिकोन इस्टू ऑक्सिजन मिल जाएंगे टूलीड टेक्सिजन होता है एंगेल और कि नॉन फ्लीयो कोरिक होता है थोस्तो रेद यहाँ पे आपको मोडरेट देखने को मिलेगा रिलीब आपको लोटो मोडरेट देखने को मिलेगा कर्या बाई रेफ्रिंजेस भी आपको ओई moderate low to moderate बाई रेफ्रिंजेस आपको moderate रेखने को मिलेगा दोस्तो बाई एक्सियल नेगेटिव होता है ये मिनल बाई एक्सियल नेगेटिव होता है जन्नली बाई एक्सियल नेगेटिव होता है ये थोड़ा धियान में रखना दोस्तो जो डूसरा मिनलने हमारो क्या है क्वार्ज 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 क्या दोस्तो एक्वा टू क्वार्ज लाइठ के हिसाब से कलर यहां पर देखने को मिलता है उक क्वे 여러분 का मिल जाता है दोस्तों color variable hardness दोस्तों इसका 7 होता है अगर किसी भी मिन्नाल का hardness 7 हो जाता है क्लिवेज आपको मिलेगा यह नहीं specific gravity SPGR specific gravity कितना है 2.65 ओके 2.65 होता है दोस्तों क्लिवेज आपको यहां पे absent मिलेगा क्लिवेज आपको absent मिलेगा दोस्तों को आडल fracture क्वोड़ क्वोड़ फ्राक्चर टुनिंग प्रेजेंट है दोस्तों टुनिंग ब्राजील लो जिप्सम ब्राजील लो जापनिस लो यहां पे दोस्तों ओके आपको मिल जाएगा डाव फिल लो क्वाज क्या कौन सा सिस्टम में क्रिस्टालाईज करता है दोस्तों hexagonal system में hexagonal system में आपको वाज क्रिस्टालाईज देखने को मिल जाएगा उसके बाद क्या है दोस्तों हमारा hai our Joe हे इल्खून फीन विंदाल किनुाइड है नौन कख मिंदाल आ ओकेप झाल है बिएक्स्टम और उनिक्सांट यह दोस्तों क्या है है से क्शगोर्णासुंस में दौस्तों क्रिस्टालाइज तो यह यूनी एक्सियल मिंडल है यूनी एक्सियल पॉजिटिव मिंडल है दोस्तों ओके और्थोक्लेस क्याता है यूनी एक्सियल नेगेटिव क्योंकि मोनोक्रिनिक सिस्टम तो बाइक्सियल होगा यह दोस्तों यूनी एक्सियल पॉजिटिव क्रिस्टाल है यहां पर हम एक शोसे लो इसे बाद आपको देखने को मिलेगा शोसके यह देखने को मिलका दोस्तों अ cogёtsだ। दोस्तों टेक्टोसिलिकेट इस्ट्रॉक्ट्चरण तेक्टोसिलिकेट श्ट्रॉक्ट्चर आपको यह देखने को मिलेगा। इसको ध्यान में रख लेना दोस्तों. आगे बढ़ते हैं दोस्तों आगे हमारा क्या कौन सा मिन्डल है दोस्तों टोपाज टोपाज दोस्तों हाड़ेश सिलिकेट मिन्डल इन दी वर्ड ओके टोपाज अभी तक का हाड़ेश सिलिकेट मिन्डल क्योंकि इसके बाद दोस्तों कोई भी सिलिकेट मिन्डल इतना हाड हमねंयон है तॉपाज का caն stato कूपोजिशन क्या है दुस्तों अ ए साही सोफोर एफ औपकेश इडा यह दोस्तों हाई नेस्सलीकेट अस्ट्रॉक्षर है ॉन इस टूपाज जो silicon is to oxygen का ratio है दोस्तो color क्या है दोस्तो color less to variable धोड़ा रहता है lustre, vitreous lustre, cleavage दोस्तो perfect basal cleavage साथ से ज्यादा hardness है लेकिन exception तो यहाँ पे दोस्तो आपको perfect basal cleavage देखने को मिल जाएगा उसके बाद दोस्तो concoidal fracture आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा concoidal fracture then optical property दोस्तो मतलब की टोपाज मिन्डल का क्या है non pleiocoric होते हैं सभी टोपाज मिन्डल non pleiocoric होते हैं by references low, by references relief below, refractive index below दोस्तो लेकिन यहाँ पे by XL positive आप देख सकते हैं by XL positive और यह दोस्तो एक uni XL मिन्डल है ओके तो दोस्तो straight extension है यह दोस्तो straight extension है क्योंकि यह मिन्डल orthorhombic system में crystallize करता है sorry यह uni XL मिन्डल नहीं है दोस्तो यह by XL मिन्डल है आपको बता चुका हूँ यह by XL मिन्डल है लेकिन इसमें straight extension है इसलिए होता है कि यह दोस्तो मतलब की orthorhombic system में crystallize करता है all the topus group of mineral crystallizing orthorhombic system तो जितने भी orthorhombic system में crystallize करेंगे इनका दोस्तो straight extension देखने को मिलेगा straight extension तो दोस्तो यह optical property क्या है non pleocoric by refugees is low relief low refractive index low biaxial positive straight extension आपको यहां पे दोस्तो देखने को मिलेगा उसके बाद दोस्तो हम करण्डम के बारे में discussion करेंगे करण्डम का composition क्या है दोस्तो करण्डम का composition हमारा L2O3 है L2O3 है ओके तो सबसे हाड़ेस्ट aluminium oxide bearing मिंदल है दोस्तो हमारा करण्डम जो कि हमारा hexagonal system में crystallize करता है और इसमें cleavage दोस्तों आपको देखने को नहीं मिलेगा hardness 9 है दोस्तों cleavage आपको यहां पे देखने को नहीं मिलेगा टोपाज का hardness क्या था आठ था इसका दोस्तों cleavage उसका था लेकिन यहां पे दोस्तों एपसेंट ओके लॉस्चर आडवन्टाइन लॉस्चर है इसका दोस्तों दो भराइटी एक होता है हमारा ruby भराइटी रूबी जो दिखने में दोस्तों red कलर होता है और एक साफायर भराइटी दूसरा है साफायर भराइटी जो की दिखने में दोस्तों blue है बस यह दो भराइटी आपको यहां पे देखने को मिलेंगे उसके बाद दोस्तों optical जो property है अलुमिन मतलब की कॉरंडूम का दोस्तों relief high है बाय रेफ्रीजिस low है uniexial negative मिंडल है क्योंकि hexagonal system में यह crystallize करता है तो यह uniexial मिंडल होगा लेकिन यहां पे दोस्तों negative होगा इस मिंडल पे और एका velocity दोस्तों कम है इरे से इरे का वेलोसिटी यहां पे ज्यादा है दोस्तों specific gravity आप 3.9 to 4.1 देख सकते हैं दोस्तों relief क्या है दोस्तों बहुत ही हाई है यहां पे थोड़ा लो देखने को मिलेगा दोस्तों uniexial negative मिंडल है बस यही है दोस्तों यहां पे इसके बाद दोस्तों हमारा last मिंडल जो सबसे hardest मिंडल हम जिसको बोलते हैं मिंडल का मिंडल उसको उसका नाम है diamond सबसे important precious okay diamond मिंडल दोस्तों composition क्या है सी है ओके तो यहां पे क्यूविक क्रिश्टम में सिस्टलाइज करता है दोस्तों हमारा diamond ओके यहां पे देखने को मिलेगा दोस्तों फ्लोराइड जैसा ही है और लॉस्चर दोस्तों आडवन टाइल लॉस्चर है colorless यहां पे refractive index दोस्तों बहुत ही जादा है मतलब कि isotropic होने के करान यहां पे दोस्तों आपको मतलब कि dark extension देखने को मिलेगा तो specific gravity यहां पे 3.5 है hardness कितना है दोस्तों 10 सबसे ज्यादा hardest hardness है दोस्तों 3.5 उसका specific gravity octahedral cleavage तो refractive index यहां पे बहुत ही ज्यादा होता है दोस्तों total internal reflection होता है यहां पे और यह बहुत ही ज्यादा हाइल मतलब कि isotropic isotropic होगा तो बाइरेफ्रिंजेज प्लियोको रिजिम यहां पे कुछ नही by references isotropic मतलब डार्क extension हो जाएगा अगर extension में देखेंगे तो यह डार्क दिखेगा दोस्तों डार्क रोस निकल प्रिजिम में हम जब study करेंगे डार्क एक्स्टिंशन मतलब की total extension हो जाएगा मतलब डार्क आपको देखने को मिलेगा in the presence of another मतलब की cross मतलब की cross polar method में ओके नीचे एक polarizer रखेंगे उपर एक analyzer जब रखेंगे और बीच में दोस्तों आप diamond रखेंगे तो यह दोस्तों पुरा डार्क दिखने को मिल जाएगा दोस्तों यह हमारा diamond का मतलब की property आइसोट्रोफिक होगा तो नॉन प्लियो करी अब्योजली होगा दोस्तों बस यह है तो diamond में क्या याद रखना है क्यूबिक परफेक्ट अप्टर हेटरल क्री बेस लॉस्चर अडवन्टाइन कलरलेस स्पेसिवी ग्राविटी 3.5 हाडनेस दोस्तों दास है और ऑप्टिकल प्रपोडी दोस्तों आइसोट्रोफिक ही है आइसोट्रोफिक मतलब कि नो प्लियो को रिजिम नो बाय रेफ्रिंजेस बस नो इंटर्फेरनेस कलर अल्ली आपको डार्क एक्शिंस देखने को मिलेगा बस यही है दोस्तों ओके रिफ्रैक्टिव इंडेस थोड़ा इसका ज्यादा होता है थैंक जो मिंदाल है दोस्तों टाल्क दूसरा मिंदाल है दोस्तों और्थोक्लेज तीसरा मिंदाल है दोस्तों क्वाज टोपाज चार ही मिंदाल आपको सिलिकेर स्ट्रोक्चर के मिलेंगे दोस्तों टाल्क फाइलो सिलिकेर स्ट्रोक्चर में क्रिस्टालाइज करता है और्थोक जिप्सम, कलसाइट, फ्लोराइट, आपठाइट, करॉंडम degrees, यह दोस्तों सभी non-silicate मिंडाल है, 4 silicate मिंडाल, 6 दोस्तों non-silicate मिंडाल, यह तोड़ा, यह टेबुल थोड़ा याज रेख लानाद, दोस्तों, इनमें से ओख question पूछ लेगा कि इन में से कितने मिंडल आपको मतलब कि सिलिकेट क्रिस्टालाइज सिलिकेट ग्रूप में क्रिस्टालाइज करते हैं मोह हाइडने स्केल में तो चार टाल्क और्थोक्रेस क्वाज और टॉपर्श ओके देन दोस्तों जो मिंडल होते हैं क्वाइच में पूछ डॉपश चै टाल्क और टॉपर सकते हैं पूल्स केंट तो हैद्र कॉश्टेत क्वारइज गस्तो पूश सकता है तो कार्बोनेट एक मिंदल का नाम बताएए कालसाइट मिंदल तो यहाँ पर क्या है कि एक हाइड्रस मिंदल होते हैं एक दोस्तो नोन हाइड्रस मिंदल होते हैं तो हाइड्रस मिंदल में टाल्क, अपटाइट, जिप्सम, टोपस आपको चार मिंदल दोस्तो देखने को मिलेगा और नॉन हाइड्रस में दोसतो कालणसाइट, फ्लॉराइट, और्थोक्लेज, क्वाज, कॉरॉराइटम, नाइमॉद। तोटल छे मिंदल हैं दोस्तो नॉन हाइड्रस और हालाइट गुरूप में आप फ्लोःट देख सकते फॉस्पेट का एक एक बॉल क्लासिफिकेशन क्या है रिस्पासिटल सिस्टम में कृफ्टल सिस्टम में जेनरली आपको यहां पे क्यूबिक सिस्टम में डाइमड और फ्लोःट देखने को मिलता है एक्सागुनाल में दोस्टों 4 मिंडल, कालसाइट, कॉार्ष, आपड़ाइड और कोरन्डूm जिस्टम में के अंदर देखने को मिलेगा मोनोकृलिक दोस्टों टाल्क, जिप्सम मिंडल और्टोक्लेज टाल्क, मिंनराल, जिप्सम मिनराल एंड और्फोक्लेज मिनराल वह सभी मॉनोकिलनिक सिस्टाम में क्रिस्टालाइज करते हैं ओके और्फोरोंबिक में दोस्तो एक ही लелиर होता है में टोपब independence Monoconic में टाल्क, जिब्सम, और्थोक्लेज, और्थोरॉंबिक में दोस्तो टोपज, ओके, तो यहां पे जो 8 मिंडल है प्लेजन, जहां पे दोस्तो आपको क्लीवेज देखने को मिलेगा, ओल्ली 2 मिंडल जो की करण्डDerम है और क्लीवेज देखने को नहीं कर देखने को मिल जाएगा नहीं तो बाकि जो फ्लोराइट टाइमन्ड को प्रेसट स Bonnetmus दाइमन्ड मतलब कि आपको देखने को मिला है इन सभी हैं दोस्तों क्लीफेश देखने को मिल जाएगा ओके यहां फे दोस्तों, अइसो्टोमी यह दोस्तों यहांपर दोस्तों,เรา दो दोस्तो फ्लोराइट है दो मिंदल आइसोट्रोफिक है डाइमंड है दोस्तो फ्लोराइट है और बाकी जो आठ मिंदल है कि मतलब कि जिप्सम कालसाइट और्थोक्लेज क्वाज टोपाज करंडम यह सभी मिंदल दोस्तो आइसोट्रोफिक मिंदल है ओके तो यहां पर मतलब कि Total extension कहां पर देखने को मिलेगा दोस्तो आइसोतोफिक मिंदल पर लाइक डाइमोंड पर और फ्लोराइट बे यह सभी दोस्तो आपका आइसोट्रोफिक दो ही मिन्दल आइसोट्रोफिक बाकी सारे मोह हार्डनेस केल पर जितने मिन्दल प्रेजेंट है दोस्तो आइसोट्रोफिक मिन्दल है तो यहां पर कुछ मिन्दल दोस्तो युनी एक्सेल मिन्दल यह सभी दोस्तो कुछ युनी एक्सेल मिन्दल और कुछ तो दोस्तो यहां पे 5 मिन्डल आपको उनी एक्सियाल के देखने को मिलेंगे और दोस्तो मतलब की और बाकी सब जितने भी मिन्डल हैं आपको वो सभी बाइक्सियाल के देखने को मिलेंगे और कुछ दोस्तो यहां पे आपको मतलब की क्यूबिक ओक तो पोजिटिव या ने प्रचका डूप दोस्तों आपका इनी एक्षेल मतब़् की पॉजितिव नहीं है फ्रोराइट क्यू विक मिनल है के फ्रोराइट गलती से मिस्प्रिंटेड हो गया गलती से यहां पर आप देखिए दोस्तों यह तो ये मिंदल और बाखी दो मिंदल आप लिख लिजिए कि diamond, diamond, isotropic, and fluoride, fluoride, isotropic होता है, नहीं, तो यहाँ पे जितने भी mineral है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, तो 10 में से दोस्तों आपको 4 mineral biaxial में khris्टलाऊज करते हैं, 4 mineral आपका uniacial में khris्टलाइज करते हैं, uniacial positive में एक mineral है, जोकी converge है, negative में दोस्तों, क्लासिटिकेशन को थोड़ा देख लेना यार रख लेना तो क्यूंकि कोश्चन बहुत सार यहां से पूछे जाते हैं क्या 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 पूछ थे हैं कितने मिनराल और यहां कर देखने को कम ही मिलेगा कितने मिनल यहां पर क्यूबिक होते हैं और कितने मिनरल यहां पे नॉन आइसोट्रोपीक आनाइशोट्रोपीक आपको मिनरल देखने को मिलता है कुछ भी हो आपको से तरहे क्लासिबिकेशन आपको यहां पे बता दिया हूं दोस्तों पूछेगा, तो गाहे, भी हमारा चार ही है तो बाइकसर पोजिटीव मिनल पुछेगा तो दो ही आ जाएगा तो